नमस्कार जी, मैं मन्जू और आप सब कैसे हैं? आज मैं आपको पहाडी इलाकों में इस पुरे सीजन में, सर्दियों में ये जो दाल खाई जाती है, इसका नाम है कुल्द उसके बारे में बताऊंगी कि इसको कैसे बनाना है और हम हर रोज इसका इस्तेमाल कैसे कर सकते हैं? तो सब्दियों के सीजन में ये जैदा से जैदा खाई जाती है इसके बहुत ही जैदा गुन पाये जाते हैं इसमें आयरुबेद में तो इस दाल का बहुत ही जैदा मातव है इसमें प्रोटीन, आयरन, कार्बोहाइडरेट और बिटामिन भी कॉम्पलेक्स भरपुर मात्रा में पाया जाता है अपने अपनी जगों में इसे अपने अपने नाम से पुकारा जाता है भारत के साथ साथ मतलब की इंडिया के अलावा ये साउथ इस्ट एशिया और अफ्रिका में भी उगाई जाती है ये डाल जो है गले के रोग, पत्थरी, पेट के रोग, अस्थमा बगेरा के लिए बहुत ही फायदेमंद है और जो बाई वहन इस डाल के बारे में जानते हूँगे तो उनको पता ही होगा कि डोक्टर लोग जब स्टोन हो जाता है तो कई बारी बताते हैं कि इस डाल का इस्तेमाल किया जाए बैसे तो कई तरिकों से इसका इस्तेमाल होता है बट जो इसकी डाल बनाई जाती है, चाहे तो आप मक्की की रुट्टी के साथ इसकी डाल का इस्तेमाल करो चाहे चावल के साथ करो चाहे तो आप चपाती के साथ इसकी दाल का इस्तिमाल कर सकते हो तो मैं इसके कुछ दाने दिखाती हूँ आपको किस तरह से होते हैं ये इस तरह से इसके दाने ये होते हैं ये आप देख रहे हैं ये ये कुल्थ के दाने कोई-कोई लोग इसे कुल्थी भी कहते हैं माचल पंजाब में तो इसे कुल्थ कहा जाता है और यहां कुछ लोग इसे कुल्थ कहते हैं और कुछ कुल्थी के नाम से जानते हैं तो मैंने खाने का तो कभी वीडियो ऐसा बनाया नहीं है और मैं चाती हूँ कि फटा फट बन जाए सबसे पहले हमें क्या करना है जैसे कि आप कोई भी जैसे दाल सब्जी बनाते हो तो पहले आप जब दाल बनाते हो कोई भी किसी भी तरह की दाल होती है जितनी आप नाप के बनाते हो हूल्थ को भी आप उतना ही लें फिर उसके बाद क्या करना है उसको साफ करके इस तरह से कुछ आप बॉाइल कर लें ये आप देख रहे हैं बॉाइल करने के बाद इसके ये ऐसे दाने होंगे ये कुछ इस तरह से होगे ये कुछ इस तरह से ये दाने होंगे इसके बॉाइल करने के बाद ये ऐसे तो कोई बाई बहन जो इसको बनाने की इबीदी नहीं जानते हैं दाल को कैसे बनाना है तो अगर वो साबुत इसको बना देते हैं तो ये गलते नहीं है वैसे तो ये गल गई है तो आपने क्या करना है इस कच्ची दाल को अच्छे से साफ करके धोके कुकर में फिर प्रैशर बनाके उसके बाद आपने सीम कर देना है और 10 मिनट के लिए गैस पर ही रहने देना है और 10 मिनट टाइम देखने के बाद आपने इसको बंद कर देना है और boil हो जाने के बाद ये इसका पानी है बीच में जो दिख रहा है और ये दाने इस तरह से ये गल गए है तो next step हमें क्या करना है next step जो हमारा है वो ये है कि अपनी सुविदा अनुसार आप इस दाल को boil की हुई दाल को इस तरह से ये grind कर लें आप ये जैसे मैंने की है चाहे तो आप फूट प्रोसेसर में कर लें चाहे मिक्सी में जैसे भी आपको आपके पास सुविदा हुआ आप उसी तरह से इसको कर सकते हैं तो ये कुछ इस तरह से हो जाएगी ये बिल्कुल ऐसे पीस के बिल्कुल बारिक जैसी कुल्थ के पानी के साथ ही इसको पीस देना है अपनी तो फिर आगे हमें क्या करना है आगे जो next step है वो मैंने gas own कर दिया है और ये तेल मैंने इसमें कड़ाही में डाल दिया है तो तेल आप अपनी सुबिता अंसार जैसे भी आपको मन करे तो आप तेल उस तरह का ले सकते हैं जो भी आप vegetable oil खाते होंगे फिर कुछ नहीं करना है सबसे पहले हमें ये बस इसमें मसाले डालने है ये कुछ जीरा है, हल्दी है, नमक और ये जो मसाला है, ये मैंने डाला है ये आप जानते होंगे बहुत ही काम की चीज़ है, मेथी दाना इसको भून के पीसके मैंने एक डिबाबर रखा हुआ है और हर सबजी और दाल में इसका इसका इस्तेमाल करती हूँ और लाल मिर्च और नमक जितना आप खाते हो, उस तरिके से डालने सबसे पहले हमने ये जीरा तेल में डालना है ये जीरा डाल दिया और उसके बाद हमने क्या करना है ये प्याज, मैंने ये इस तरह से काटके रख लिया है दो प्याज मैंने रख लिया है तो जैसे कि आप अपनी दाल को तरका देते हो बस वैसे उसी तरह से और इसको सिला देना है यह हमारा प्याज भून रहा है फिर आगे हमें क्या करना है यह मैंने कुछ पेस्ट जो लसून और आद्रक का है यह मैंने पीस के रखा है तो मैंने इसको काड़ता नहीं है जैसे अद्रक और लसून को हम काड़ के डालते हैं छोटे छोटे पीस काड़ के डालते हैं इस तरह से कुछ ऐसे काड़ते हैं जब ऐसे काड़ते हैं तो उनका जो फ्लेवर होता है वो निकल के नहीं आता है निकल के अच्छे से नहीं आता तो इसलिए मैं आपसे कहाई हूँ कि जब भी आप लसुन और अदर जाल का पेस्ट की भी चीज वह आप ग्लाओ आफसे पेस्ट को ये इसमें पीस ले इसमें पीसली रद्धरा पीसले इस तो इससे क्या होता है जो वी जिस भी दाल सब्जी में आप इसका लस्ट का पेस्टrelated करोगे तो जो फ्लेवर इसमें अच्छा बढ़िया और ऊबर पाता है बहुत ही खश्वू को डेता है अलग तर तो आप करके देखिए अब ये प्याज हमारा थोड़ा सुनेरा होने लगा उसके बाद हमने क्या करना है ये लहसुन और अद्रक के दरदरें पेस्ट को ऐसे मिक्स कर देना है बहुत ही सिंफल जैसे आप संबर बनाते हो संबर को तड़का देते हो जाकिन दालनी तड़का देते हो उसी तरा से देना हूँ तो ये हमने कर दिया और इसकी साथ ही हमने अब क्या करना है यह जो रेड़ चिल्डी जितनी डालनी है आपको डाल सकते हैं मेरे घर में बहुत कम खाई जाती है तो मैं नामात्र की ही डालूंगी और हमने यह जो मेथी दाने का पाउडर है भूने हुए मेथी दाने का इसको भी मिक्स कर देना है तो यह अब हमारा प्याज के साथ साथ लसुन और अद्रत का दरदरा पेस्ट भी गुना जा रहा है तो यह कोल्ट इतनी फाइले मंद है कि पहाडी लाकों में जैसे बहुत ज्यादा ठंड होती है तो इन दिनों क्या किया जाता है ज्यादा से ज्यादा लोग को खाना पसंद करते हैं इतने सारे रोगों को तो यह दूर करती ही है और आयरवेद में इसका बहुत ज्यादा महत्तव है आयरवेद वाले द्वाईयों में द्वाई बनाने में कई सारी द्वाईयों में इसकी कुल्त के दानों का इस्तेमाल करते हैं बहुत ही ज्यादा महत्तव है इसका हुआ है तो मेरी कई बाइबैण है वो नहीं जानते हैं कि इसको पीश के कैसे बनाया जाता है बस अब यह हमारा मसाला हो गया और यह जो हमने यह कर किसजिए थी इसके पानी के साथ ही पीश दी थी झाति गेप को सबते ज्माण से बाएब हों यह हमने इसमें डाल दिया और पानी कम जाए जैदा हो तो आप अपनी सुविदा अनुसार और डालने तो अभी मैं इसमें पानी मिलाओंगे और अब मुझे हल्दी और नमक भी मिला देना है इसमें ये मेरे गर में इतना नमक चलता है ना आपके एक चमच तो मैं इतना नमक डाल दूने बाकी आप अपना टेस्ट देख लें कि आपको कैसा नमक चाहिए उसी तरह से आप बनाएं ये ऐसी चलाते हैं इसको बहुत ही आसान तरिक है तो मुझे लग रहा है मुझे पानी की थोड़ी सी जरूरत है मैंने बहुत सारे बाई बेन ऐसे बनाती हो और बहुत सोच रहे होंगे कि ये कोई खास चीज नहीं थी बताने की पर मैं इसलिए कहा रही हूँ कि बहुत सारे जो मेरे भाई बहना अपने अपने त्रिकों से इसका इस्तेमाल करते हैं तो कोई लोग जैसे इसके दाने बॉइल करके उसकी प्रोंठी बनाना पसंद करते हैं अब इसके बाद क्या करना है मैं बताती हूँ इसके बाद इसमें खटाई डाली जाती है तो मैं एक लैमन डालूगी इसमें तो अगर आपके घर में कम खाते हैं तो आप थोड़ा कम डाल लीजिए अगर जैदा खाते हैं तो आप उसी अनुसार डाल लीजिए तो मैं ये एक लेमन डालूँगी, लेमन बहुत बड़ा है पूरा नी डालूँगी, मैं थोड़ा इसको कम नी चोलूँगी, क्योंकि बहुत बड़े साइज का है बस इतना डालूँगी, आपको जितना खटा पसंद है आप उतना ही डालिए ये तड़का हो गया, अब अगला स्टेप क्या है हमारा जैसे हम कड़ी में बेसन गोल के डालते हैं तांकि ये हमारा पानी अलग और गोलत अलग ना हो तो इसमें हम थोड़ा सा गेहूं का अटा ये मैंने डाल दिया है ये गेहूं का टाप देख रहे हैं, इसको अब क्या करना है ये पानी डाल के गेहूं के अटे को पानी में ये मिक्स करके ऐसे अच्छे से घूल देना है और फिर इस कूलत में जो हमारी उबल रही है इसमें मिक्स करना है तो हम ऐसे अटा सिधे अगर बीच में डालते तो वो लंस पड़ जाते तो हमें सिधा नहीं डालना है इसको घूल के बस उतना जैसे आप कड़ी बनाते हो योकडी में जितना बेसन डालते हो ना उतना सा बस आप लेने अट्टा थोड़ा सा लेना है ज़्यादा भी नहीं करना है फिर बहुत ही ज़्यादा घनी हो जाए तो इसको अच्छे से गूल लेना है अच्छी तरह से बस आप ये वीडियो मेरा बनाने का आपको दिखाने का ये मकसद था कि ये सर्दियों में बहुत ज़्यादा खाई जाती है और अलग-लग फॉर्म में लोग खाना पसंद करते हैं कोई प्रॉंठी खाना इसकी बना के खाना पसंद करता है और कोई टिक्की बना के खाना पसंद करता है और कोई लोग इसका सूप पिना पसंद करत हैं क्योंकि इसकी जो medicinal values हैं बहुत जैदा हैं यह इस तरह से हमने पूरा गूल लिया यह आप देख रहे हैं तो मैं अभी थोड़ा हाथ साथ दाल लेखी यह हमारी दाल जैसे अब यह वाइल होने लगी है इसको गैस को हमने सीम कर दिया तो यह इसमें दीरे-दीरे हमने ऐसे जाना है यह डाल दिया हमने तो इसका कल्डर देखी कितना अच्छे से आ रहा है बहुत अच्छी तरह से आ रहा है तो मुझे लग रहा है इसमें थोड़ी पानी की और ज़रूरत है तो मैं इसमें पानी मिक्स करूए थोड़ा सा पेट बगारा पेट के जो रोग होते हैं उनके लिए कि बहुत ही ज़्यदा फाइदे मंद है और पत्री के लिए तो डोक्टर इसे बहुत ही ज़्यदा लोगों को बताते हैं आपने सुन रखा होगा जिनन बाइबेन इसका इस्तेमाल करते हैं आते हैं तो आपने सुना ही होगा तो ये मुझे आइडिया कहां से आया कि मैं इसका वीडियो बना के आपको दिखाऊं कुछ दिनों पहले मैं आपनी एक फ्रेंड के यहां गई थी तो इस कूल्थ के बारे में बात चल रही थी तो वो मेरी दोस्त कहने लगे कि हम टिकी बना ही नहीं है हम जितना मर्जी गैस पी उसको जितनी देर रखें तो मैंने उनको कहा कि सिर्फ दस बारा मिनट आप प्रेशर बनने के बाद आप कुकर में प्रेशर जब बन जाता है तो गैस को आप सीम कर दीजिए तो वो बड़े अच्छे से गल जाती है पर वो कहते नहीं ह हम जितनी मर्जी देर रखते हैं तो वो हमारी डाल बंती ही नहीं अच्छी तो वो क्या करते थे इसको जो है ट्राइंड नहीं करते थे पीस्ते नहीं थे तो फिर मैंने उनको बोला कि गूलत की डाल जब बनाते हैं तो उसको पीसना पढ़ता है और ये अब हमें इसी तरह से कुछ देर इसको चलने देना है और जैसे कि हम कड़ी के लिए करते हैं जितनी देर हम कड़ी रखते हैं उत्री देर इसको रखना है और आगे का मैं फिर थोड़ी देर में आपको बताती हूँ दस मिनट हो गए हैं हमारी दाल को बनते हुए और अब हम डखकन हटा के इसको देखेंगे जैसे कि ये बहुत अच्छे से बन गई है तो आप अपनी सुविदा अनुसार ज्यादा टाइम भी कर रख सकते हैं तो ज्यादस ज्यादा 15 मिनट रख लीजिए जैसे कि आप कड़ी बनाते हो बस उसी तरह से जैसे आप कड़ी में बेशन डालते हो ना फिर उसके बाद रखते हो उसी तरह से करना है इसको तो ये अच्छे से त्यार हो गई है उसके बाद आपने क्या करना है ये मैंने हरा धनिया ये मैंने कुछ काटके रखा था ये सब मैंने त्यारी लिए करके रखी थी तांकि मेरा बिडियो लंबाना बने और मेरी बहने तो सब दाले बनाती है उनको पता ही है क्या तड़का समान होता है क्या से त्यारी करनी है तो ये धनिया डाल देना है, इसमें धनिया पत्ती है, धनिया पत्ती हम ये खुब सारी इसमें मिला देंगे, तो बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है, ये धनिया पत्ती हमने मिला दी और गैस को हमने ओफ कर देना है, ये ओफ कर दिया, तो अब क्या करना है कई लोग जो बताते हैं बोलते हैं कि ये जो दाल होती है थोड़ी खुशक होती है तो जब भी आप सरकरे रोटी के साथ दे किस चीज के साथ चाबल के साथ दे तो थोड़ा ये ऐसे ये दाल जैसे जिस तरह से भी खाएं और उपर से देसीगी जरूर मिला लें तो इसका जो टेस्ट है वो तो फिर आप खाके ही मुझे बताओगे कि कैसा है ये इस तरह से देसीगी और सरदियों में तो देसीगी खाया ही जाता है ये तो कटोरी में थोड़ी सी दाल है चावल के साथ जैदा लगी तो जिन भाई बेनों को अगर स्टोन की प्रोब्लम है तो ये दूसरे तिसरे दिन इस दाल का इस्तेमाल करें जैदा से जैदा इस्तेमाल करें इस दाल को खाने से क्या होता है जो स्टोन होता है वो डिजोल्व हो जाता है तो ये जो दाल है इसकी तासीर गरम होती है अगर इसका हम ज़्यदा से ज़्यदा इस्तेमाल करते हैं तो खांसी जुकाम की प्रोबलम भी हमारी दूर होती है वो हमें फिर पुरी सर्दियों बर होगा ही नहीं तो होप करती हूँ आज का मेरा वीडियो आपको पसंद आया होगा और मुझे नहीं मालूम था कि ये कुकरी बाला कैसे बनाना है तो आज मेरे घर में ये बनी रही है दाल तो मेरे घर में सर्दियों में तो ये हर तीसरे चोथे दिम बन जाती है तो हम इसको खुखाना करते हैं तो मेरे भाई बेनों आप भी इस दाल को जरूर बनाएं और ये देशीगी डाल के उपर से देशीगी जरूर डालें तो बहुत ही स्वादिष्ट लगती है बहुत ही अच्छी तो जूर बनाएं फिर मुझे बताएं कैसी बनी है क्योंकि बहुत सारी जो माताइं बहने हैं वो ये नहीं जानती है कि इस तरह से ग्राइंड करके इसको डाल को ऐसे भी बनाया जाता है और अगर हम जैदा इस्तेमाल करना चाहते हैं तो हम रोज टिक्की नहीं खा सकते और टिक्की में तो फिर बहुत सारी चीज़ ऐसी होगी जो हमारी हेल्थ के लिए नु प्रोंठी भी हम रोज बना के नहीं खा सकते तो डाल को तो हम हर दूसरे तिसरे दिन इस्तिमाल कर सकते हैं अगर मेरे बाई बेहन कोई डाल का इस्तिमाल नहीं करना चाते तो इसको कूल्थ को वाइल करके जो इसका पानी होता है हलका सा नमक डाल के जासे इंदा नमक डाल और आप अपने घर में इस कूलत को जरूर बनाओगे और इसके जितने भी गुन है उनका भरपुर फाइदा लोगे धन्यवाद जी